हेलो दोस्तों, Competition Wing में आपका स्वागत है। आज हम एक नई सीरीज चालू करने वाले हैं जिसमें हम पॉलिटी की जितने भी क्लासेस हैं उनको हम MCQ बेस्ड में आपके सामने लाने वाले हैं। कि आपने देखा होगा कि पीएससी में किस प्रकार से संविधान के जो क्वेश्चंस हैं वो टफ लेवल के रहते हैं और कॉन्सेप्चुअल रहते हैं और न्यूमेरिकल भी रहते हैं। तो हम कॉन्सेप्चुअल और न्यूमेरिकल दोनों का समावेश करके आपके सामने हमारी टीम संविधान की जो क्लासेस है वो निरंतर आपके साथ साझा करेगी। तो ठीक है, चालू करते हैं। हमारा जो पहला क्वेश्चन है, अगर देखिए इसमें से ना अगर 20 क्वेश्चन करा रहा हूँ, 20 क्वेश्चन में आपका 10 क्वेश्चन भी अगर सही है तो आप सही डायरेक्शन में है। ठीक है, क्वेश्चन का लेवल देखकर आपको पता चलेगा कि क्वेश्चन किस लेवल का है, है ना। हमारी टीम ने क्वेश्चन का लेवल उसी प्रकार से ही सेट किया है जिस प्रकार से पीएससी में आती है, और ये ना सिर्फ पीएससी के लिए बल्कि ये व्यापम के लिए, जो व्यापम आपका पैटर्न है वो भी कहीं ना कहीं पीएससी जैसा ही संविधान का क्वेश्चन डालता है, वहाँ पे आप देखे होंगे। ठीक है, तो ये दोनों के लिए है, है ना। ओवरऑल आप इंडिया के जितने भी एग्जाम दिलाते हैं वो सभी के लिए बेनिफिट है। तो पहला जो क्वेश्चन है वो हमारा चालू होता है, चार्टर्ड एक्ट 1813 के संदर्भ में सही कथनों की पहचान करें। देखिए चार्टर्ड एक्ट कब आया, इससे संबंधित एक बात बता दूं, जो चार्टर्ड एक्ट आया है, ये जो एक्ट आया है चार्टर्ड एक्ट, ये जो एक्ट की जो शुरुआत हुई ये चार बारों में, चार टाइम्स में आई है। एक आया है आपका सत्रह सौ तिरानवे में आया, ठीक है, सत्रह सौ तिरानवे में आया। फिर ये 20 साल बाद फिर से आया ये अठारह सौ तेरह, उसके बाद आया आपका अठारह सौ तैंतीस, और एक जो आएगा वो आएगा आपका अठारह सौ तिरपन में। तो ये चार्टर्ड एक्ट क्या होता था, तो ये एक, एक नियमावली होती थी, है ना, जिसके माध्यम से ब्रिटिश गवर्नमेंट एक शासन करती थी। ठीक है, तो ये जो क्रम कौन सा था, तो ये द्वितीय क्रम का चार्टर्ड एक्ट था। ठीक है, तो क्या बातें कही गई है, तो इसके बारे में सही कथनों की आपको पहचान करना है। ठीक है, तो सबसे पहली बात है ब्रिटिश नागरिकों को भारत को के साथ व्यापार करने की छूट दी गई। ठीक है, तो ये प्रावधान था कि नहीं था? बिल्कुल था कि जब 1813 का जो चार्टर्ड एक्ट आया था उसमें ब्रिटिश जो कंपनी थी उसके जो व्यापारिक जो एकाधिकार थे उसको छीन लिया गया था, है ना। बाद में उनको उनसे हटाकर जितने भी ब्रिटिश कंपनी बाद में आई उनके लिए सभी के लिए दरवाजे जो इंडिया के दरवाजे हैं उनको खोल दिया गया। इसका एक सबसे बड़ा कारण क्या था, आपको पता होगा कि उस समय ब्रिटेन में चल रही थी औद्योगिक क्रांति, औद्योगिक क्रांति चल रही थी, तो इंग्लैंड को जो चाहिए था वो चाहिए था क्या, मार्केट। तो इंडिया जैसा मार्केट आपको और कहीं पे भी नहीं मिल सकता था, इसीलिए उन्होंने जो वस्तु ब्रिटेन में उत्पादित होती थी उनके मार्केट के लिए इंडिया को चुना गया। इसी कारण से 1813 में ये जो ब्रिटिश नागरिकों को भारत के साथ व्यापार करने की छूट दी गई है ना, ये पूर्णतः छूट नहीं थी, इसको याद रख लेना, है ना। चाय के साथ व्यापार और चीन के साथ, या फिर चाय और चीन के साथ जो व्यापार होता था उसको बस छूट ना दे करके यहाँ पे छूट दिया गया, ठीक है। और वो जो पूर्णतः जो छूट होगा वो 1833 में होगा, जो 1833 का जो चार्टर्ड एक्ट है ना वहां पे, ठीक है, यहाँ पे उसको पूर्णतः छूट दी गई थी। दूसरा बात बोल रहा है चीन के साथ व्यापार और चाय के अतिरिक्त कंपनी का व्यापार विषयक एकाधिकार समाप्त कर दिया गया, बिल्कुल ये भी सही बात है, अभी मैंने बताया। चर्च का मामला एक विषय के अधीन कर दिया गया और जिसका खर्च ब्रिटिश राजस्व से चुकाया जाने लगा। देखिए 1813 में जो चार्टर्ड एक्ट आया था उसमें जो आपकी मिशनरी थे, जो ब्रिटिश मिशनरी थे, उनको क्या कर दिया गया था, उनको भारत में धर्म प्रचार की स्वतंत्रता दे दी गई थी, है ना। लेकिन कहीं भी इस मामले के विषय के बारे में कभी से किन्हीं भी बा, बातों के बारे में इसके बारे में नहीं बोला गया था, है ना। जिसका खर्च ब्रिटिश राजस्व से चुकाया गया, जबकि इसके बारे में बोला ही नहीं गया है, तो ये तो गलत ही हो गया, ठीक है। अगर पूछे कि ब्रिटिश मिशनरियों को भारत में धर्म प्रचार करने की स्वतंत्रता कब दी गई, तो निसंदेह वो 1813 का चार्टर्ड एक्ट होगा, है ना। लेकिन इसे किसी विषय के अधीन लाया गया, ये यहाँ पे नहीं लाया गया था, ओके। विधि निर्माण के लिए गवर्नर जनरल की परिषद में सदस्यों की संख्या बढ़ाकर 12 कर दी गई, तो बिल्कुल ये कर दी गई थी क्या? नहीं, नहीं की गई थी, क्योंकि यहाँ पे संख्या का प्रावधान वाला कोई सिस्टम है ही नहीं था। संख्या का प्रावधान वाला एक सिस्टम यहाँ पे मैं बता दूं कि जो भारतीय है उन पे शिक्षा का जो व्यय रखा गया था एक लाख रुपए, एक लाख रुपए शिक्षा पर व्यय का प्रावधान किया गया था, है ना। यहाँ पे एक ही संख्यात्मक चीज आती है, शिक्षा पर व्यय, और बाकी कोई संख्यात्मक चीजें यहाँ पे हमको दिखाई नहीं देती, ठीक है। तो ये आपको याद रखना चाहिए। तो कौन कौन सा अपना सही हो गया? ब्रिटिश नागरिकों को भारत के साथ के साथ व्यापार करने की छूट दी गई, बिल्कुल सही है। उसके बाद दूसरा भी सही है, ठीक है। तीसरा गलत है, चौथा भी गलत है। तो ऑप्शन नंबर एक और दो किसमें है? ये हमारा बी नंबर ऑप्शन सही है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। संघात्मक संविधान के आवश्यक तत्व कौन कौन से हैं? कोड की सहायता से सही उत्तर की पहचान कीजिए। देखिए भारतीय जो संविधान है वो क्या है? एक संघात्मक संविधान है। लेकिन कई जगह बोला जाता है, देखिए पहले तो, तो ये समझिए कि संघात्मक संविधान और एकात्मक संविधान क्या है। तो संविधान की प्रवृत्ति, संविधान की प्रकृति ये दो प्रकार की होती है, ठीक है। एक को आपको याद रखना है संघात्मक एक होता है आपका एकात्मक। एकात्मक संविधान वो संविधान होता है जिसमें क्या होता है, पूरे के पूरे पावर किसको दे दिया जाता है, सेंट्रल गवर्नमेंट को। तो ये जो एकात्मक संविधान है ये हमें विश्व में कहाँ दिखाई देती है, तो ये ब्रिटेन में दिखाई देती है, है ना, ब्रिटेन में दिखाई देती है, क्योंकि वहां पे राज्यों को उतनी स्वतंत्रता नहीं है, ठीक है, जितनी कि इंडिया में स्वतंत्रता है। दूसरा है संघात्मक संविधान। अब इसका भी दो प्रकार है, किस प्रकार से दो प्रकार है, तो देखिए ये होगा आपका पूर्ण संघात्मक, पूर्ण संघात्मक, और एक होगा आपका अर्ध संघात्मक, अर्ध संघात्मक। देखिए तो इंडिया क्या है, इंडिया इसी के अंतर्गत आता है, अर्ध संघात्मक संविधान के अंतर्गत आ जाता है, है ना। बहुत से संविधानविद है वो अलग-अलग कमेंट करते हैं, लेकिन आपको अगर पूछा जाए पेपर में एक सामान्य पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो इंडिया किस में आएगा, अर्ध संघात्मक में आएगा, ठीक है, संघात्मक में अर्ध संघात्मक। संघात्मक संविधान वो होता है जिसमें केंद्र और राज्यों दोनों को शक्तियां जो रहती है उसको इंडिविजुअली रूप से बांटी गई हो, ठीक है, ये होता है संघात्मक संविधान। पूर्ण संघात्मक में पूरी तरह से केंद्र और राज्यों पर जो शक्ति का नियंत्रण रहेगा वो बराबर बराबर भागों में रहेगा। तो इंडिया में ऐसा नहीं है, क्यों नहीं है, इसके बहुत सारे लक्षण दिखाई देते हैं आपको। क्या क्या, गवर्नर की नियुक्ति राष्ट्रपति करती है, क्योंकि राष्ट्रपति की सेंट्रल गवर्नमेंट का है तो वो क्यों करे, है ना, लेकिन करती है। इसलिए आपात का, आपातकाल में भी आप देखोगे राष्ट्रपति शासन लगता है, है ना, तो वहां पे भी किसकी पावर सबसे ज्यादा हो जाती है, राष्ट्रपति, केंद्र में निहित हो जाती है। और शिष्ट शक्तियां ये भी कहाँ निहित हो जाती है, आपके सेंट्रल गवर्नमेंट राष्ट्रपति पे पूरी तरह से निहित हो जाती है। तो हम इसको क्या नहीं बोल सकते, पूर्ण संघात्मक नहीं बोल सकते। हमारा जो संविधान है वो अर्ध संघात्मक की ओर ज्यादा झुकाव है, क्योंकि हमने केंद्र सरकार को ज्यादा पावर दिया है और राज्यों को कम दिया है, इसलिए ये अर्ध संघात्मक है। अब देखिए इसमें कौन-कौन से लक्षण है, लक्षण है उसको देखिए, शक्तियों का विभाजन, देखिए शक्तियों का विभाजन है, लिखित संविधान है उसमें शक्तियों का स्पष्ट विभाजन है आर्टिकल नंबर 246 में, ठीक है। संविधान की सर्वोच्चता बिल्कुल है, है ना, इंडिया में संविधान ही एकमात्र सर्वोच्चता है, है ना, इसके आगे किसी की नहीं चलने वाली। इवन then अगर सुप्रीम कोर्ट किसी चीज की व्याख्या करती है वो संविधान के बेसिस पे करती है, है ना, इसलिए संविधान का संरक्षक बोलते हैं उसको। लिखित संविधान है, बिल्कुल ये भी है। न्यायपालिका की स्वतंत्रता है, है ना, जैसे कि अगर पीएम भी है, पीएम कितना भी शक्तिशाली हो जाए तभी से वहां पे किसकी चलेगी, तो चलेगी तो सिर्फ संविधान की चलेगी। तो ये भी है न्यायपालिका की स्वतंत्रता, एक हरी न्यायपालिका है। तो ये चारों चीजें सही है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ये, है ना, ये हो जाएगा 1 2 3 4। चलिए आगे बढ़ते हैं।
निम्न कथनों पर विचार कीजिए। क्वेश्चन नंबर तीन है, 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू होते समय भारतीय संविधान की वस्तु स्थिति की संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य, ये शब्द आया है क्या 26 जनवरी को? देखिए इंटरप्रेट करिए, क्या ये सही कथन है? बिल्कुल ये वाला सही कथन है संविधान लागू होते समय, लेकिन संविधान मूलतः जब लागू हुआ तो ये वर्ड कहाँ पे था? ये 26 जनवरी 1950 ना होकर के ये जो था ये था आपका 26 नवंबर, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, है ना। मार्गशीर्ष हिंदी वो माह था जब ये इस टाइम पे इसको लिया गया था, ठीक है। तो ये कथन क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। भारत के गणतंत्र होने का अर्थ है सभी मामलों में अंतिम अधिकार जनता के पास है, ठीक है, ओके। गणतंत्र और लोकतंत्र मतलब डेमोक्रेसी मतलब जनता के द्वारा चुना चुना जाना, और गणतंत्र मतलब क्या होता है कि कितना भी गरीब से गरीब व्यक्ति हो, कितना अमीर से अमीर व्यक्ति हो, वो दोनों किसी एक विशिष्ट पद पर, संवैधानिक पद पर वो पहुँच सकते हैं। जैसे कि अभी हमारी प्रेसिडेंट मैडम है, वो भी एक संथाल जनजाति से थी, वो भी चली गई है, है ना। मतलब एक लो लेवल के कैटेगरी का व्यक्ति और एक उच्च धनी वर्ग का व्यक्ति कोई भी वहाँ तक पहुँच सकता है, ये आपका लोकतंत्र गणतंत्र बताता है, ठीक है। इसको आपको याद रखिए, ये राष्ट्रपति के पद से सीधा संबंधित होता है गणतंत्र। भारत में लैंगिक सार्वभौमिकता है क्योंकि भारतीय संविधान की प्रस्तावना हम भारत के, ये है लौकिक है, ये है ना, लौकिक सार्वभौमिकता है क्योंकि भारतीय संविधान की प्रस्तावना हम भारत के शब्दों से ये होता है। तो संविधान का जो प्रस्तावना किससे चालू होता है? हम भारत के लोग। संविधान को संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उनके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक, न्यायिक न्याय सुनिश्चित करने के लिए ये सभी वर्ड है। तो ये भी एक क्या है, ये सही है, ओके। चौवालीसवें संविधान द्वारा, संविधान संशोधन द्वारा भारतीय संविधान की उद्देशिका में संशोधन किया गया। अब देखिए यहाँ पे एक ट्रिकी है ना, संख्यात्मक, पीएससी ऐसी ही चीजों में आपको बहला देता है। ये चौवालीसवें संविधान संशोधन ना होकर के ये क्या होगा, बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा इसको लाया गया था। कौन लाया गया था इसको? इंदिरा गांधी की जब सरकार थी उस टाइम पे इसको लाया गया था। तो देखिए इसका जो आंसर है वो क्या हो जाएगा, ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, और दो गणतंत्र होने का सभी मामलों में अंतिम अधिकार जनता के पास है, बिल्कुल ये, ये तो डेमोक्रेसी के संदर्भ में होना चाहिए। कथन असत्य है बोला है ना, अच्छा कथन असत्य है बोला है, कथन असत्य है तो देखिए एक और पहला तो ये असत्य हो गया, दूसरा है आपका ये भी सही है, जनता के पास है, ये भी सही था, और लैंगिक सार्वभौमिकता जनता के पास ही है, गणतंत्र भी जनता के पास ही है, तो डेफिनेटली इसका आंसर जो हो जाएगा गलत कथन है, एक नंबर और चार नंबर, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा नीचे दिए गए कूटों में से कूट का चयन कीजिए। देखिए, भारतीय संविधान कठोरता एवं लचीलेपन का समन्वय है, है ना। भारतीय संविधान की प्रकृति अगर पूछा जाए तो इसमें दो प्रकार की प्रवृत्ति हमको देखने मिलती है। एक होता है आपका कठोर, कठोर, कठोर और एक है आपका लचीलापन। इसी को बोलते हैं अनम्य और नम्य संविधान। कठोर संविधान में क्या आ जाता है, जैसे कि यूएसए का संविधान है 1983 से बना है भैया, अभी तक उसमें कितने संविधान संशोधन हुआ है, 2016 तक की डाटा बता रहा हूँ मैं। उसमें जब हमने पढ़ाई की थी उस समय हमने सुना था कि सात संविधान संशोधन हुआ है अभी तक यूएसए में। देखिए 1983 के आसपास की बात है और अभी तक, अभी जो चल रहा है वो है आपका 2023 चल रहा है। आप समझ सकते हो वो कितना कठोर होगा। तो इंडिया में भी कठोरता का समावेश है, लेकिन कठोरता में समावेश से ज़्यादा यहाँ पे किसका प्रधान ज़्यादा है, तो लचीलापन का है। कि इंडिया के संविधान लागू होने के बाद भी अभी 128वां 129वां संविधान संशोधन चल रहा है, तो कहीं ना कहीं इंडिया का संविधान लचीलापन है। अब कठोरता कहाँ पे आ जाएगा, देखिए जब जीएसटी लाया, कोई विशेष अगर कोई बिल लाती है जो क्या हो पूरे एक संघीय ढांचे को प्रभावित करती हो, तो उसमें क्या है, आपने पढ़ा होगा आर्टिकल नंबर 368 पे, वहां पे तीन क्लॉज है, एक साधारण बहुमत है, एक विशेष बहुमत है और एक है विशेष बहुमत प्लस आधे राज्यों की सहमति, ठीक है। तो उसमें जो आएगा, जो दो चीजें आती है, विशेष बहुमत और विशेष बहुमत प्लस आधे राज्यों की सहमति, वो कठोर में आता है और ये साधारण बहुमत में लचीलापन आता है। आ रही है बात समझ में? तो ये बिल्कुल सही कथन है, भारतीय संविधान कठोरता एवं लचीलेपन का समन्वय है, ठीक है। दूसरा बोल रहा है भारतीय संविधान लिखित संविधानों में से एक सर्वाधिक विशाल संविधान है। बिल्कुल, देखिए सर्वाधिक विशाल संविधान कैसे है, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद है, बारह अनुसूची है, है ना, बाईस भाग है। इतना बड़ा संविधान किसी भी देश का नहीं है वर्ल्ड में, ठीक है। इवन then जो हम अमेरिका एक पावरफुल कंट्री है, उसके संविधान में कितने अनुच्छेद है? अमेरिका के संविधान को बोला जाता है कि उनको आप दो मीटिंग रूम में, दो बैठकों में आप आसानी से उसको पढ़ सकते हो, क्योंकि वहाँ पे अमेरिका का जो संविधान हो उसमें मात्र कितना आर्टिकल है, सिर्फ सेवन, सात ही आर्टिकल है वहाँ पे, ठीक है। तो इंडिया का जो आर्टिकल है वो देखिएगा तीन सौ पंचानवे आर्टिकल, बारह अनुसूची है ना, बाईस भाग है, और ये बढ़कर और क्या हो गया है वर्तमान समय में, ये वर्तमान समय में हो गया है चार सौ पचपन के आसपास है ये, और भागों की संख्या ये हो गई है आपकी बाईस से बढ़कर पच्चीस हो गई है, और अनुसूची तो बारह ही है, ठीक है। तो इस प्रकार से इंडिया का संविधान बहुत बड़ा संविधान है। भारतीय संविधान के अनुसार भारत राज्यों का यूनियन है, यूनियन मतलब यहाँ पे संघ, ये भी सही है। भारत में इकहरी नागरिकता तो है, परंतु इकहरी न्यायपालिका नहीं है। देखिए, ये चौंका देगा, ये तो यहाँ तक सही बोला है, इकहरी नागरिकता है, सिंगल सिटीजनशिप। हम सिर्फ इंडिया के नागरिक है, जैसे कि मैं छत्तीसगढ़ में रहता हूँ तो मेरी, मुझे कोई छत्तीसगढ़ की नागरिकता प्राप्त नहीं है, ठीक है, मैं एक सिंगल सिटीजनशिप हूँ, वो है इंडिया का, ठीक है। दूसरा है आपका इकहरी न्यायपालिका, इकहरी न्यायपालिका है इंडिया में, बताइए, इकहरी न्यायपालिका नहीं है बोला है, देखिए नहीं है। ये छोटे छोटे चीज है जो आपको चौंका सकते हैं एग्जाम में, यही सभी चीजें पकड़ में नहीं आती है। हमारे यहाँ इकहरी नागरिकता है ना भाई, इकहरी न्यायपालिका है ना, कैसे ऊपर में सुप्रीम कोर्ट है, पिरामिड आकार बनेगा, नीचे इसके अंडर में पूरे क्या है, हाई कोर्ट है, बहुत सारे हाई कोर्ट है पूरे इंडिया में, जैसे कि 25 हाई कोर्ट है, इसी के अंडर में आते हैं, ठीक है। अब इसके अंदर में राज्य में एक हाई कोर्ट होता है, है ना, अमूमन देखा जाए तो। अब इसमें आ, क्या आ जाएगा, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट आएगा एक एक में। तो इस प्रकार से इकहरी नागरिकता है, क्योंकि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो निर्णय दिया है उसको बदलने का जो अधिकार है वो किसको है, आ, आपका उसमें रिव्यू कर सकता है कौन, हाई कोर्ट कर सकता है। हाई कोर्ट अगर कोई निर्णय दिया है तो उसको रिव्यू कर सकता है सुप्रीम कोर्ट, और सुप्रीम कोर्ट ने जो कह दिया वो पूरे इंडिया के लिए बाध्यकारी है, मानना जरूरी है न्यायपालिका को, कोई भी व्यक्ति हो। तो यहाँ पे इकहरी न्यायपालिका है, यहाँ पे नहीं है बोला है, तो ठीक है। तो कौन कौन सा सही हो गया, एक, दो और तीन, ये ऑप्शन आपका सही है। आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, है ना। ये एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन है, बहुत टफ लेवल के क्वेश्चन है जो आपको अमूमन देखा जाता है कि आपको चौंकाते हैं एग्जाम में। चलिए, भारत के संविधान के विषय में निम्नलिखित वक्तव्यों में से कौन सा से सही है? लोक संप्रभुता और वयस्क मताधिकार संविधान के मूल लक्षण है। लोक संप्रभुता समझ में आ रही है, लोक संप्रभुता, हम क्या है, स्वसंप्रभु है, हमने संविधान का निर्माण किया है ना, तो वहां पे लिखा गया है संप्रभुता तथा एकता और अखंडता वाली बात, तो ये सही है। वयस्क मताधिकार संविधान के मूल लक्षण है, बिल्कुल। यह भी कितना है वयस्क मताधिकार, 18 वर्ष है, तो ये सही हो गया। जहां तक केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों के विभाजन का संबंध है, संविधान संशोधन कठिन होता है, बिल्कुल ये भी सही है। जहां तक केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों के विभाजन का संबंध है, संविधान संशोधन कठिन होता है, बिल्कुल। संविधान नागरिकता और आर्थिक आधारों की अन्योन्याश्रिता को मान्यता देता है, संविधान नागरिकता और आर्थिक अधिकारों की अन्योन्याश्रिता को मान्यता देता है, ये भी सही है। संविधान जनता के प्रत्यक्ष नियंत्रण की जनमत संग्रह उपक्रम प्रत्यावहन जैसे तरीकों को प्रावधान करता है। तो ये ना, ये है आपका, देखिए ये गलत है। कैसे गलत है? संविधान जनता के प्रत्यक्ष नियंत्रण के जनमत संग्रह, कोई भी चीजें होती है तो हम लोग रेफरेंडम करवाते हैं क्या? कहीं भी नहीं करवाते ना, क्योंकि हमने एमएलए और एमपी को चुनकर भेज दिया है, वो जो चीजें निर्णय लेंगे, है ना, हमने उनको चुना है, और कोई निर्णय लेना है तो वो हम आ, वो आपसे पूछने के लिए नहीं आएंगे कि हम ये निर्णय ले रहे हैं, हमारी ये फैसला है, है ना। कोई भी पार्टी अगर जीतती है तो जनता से वो सर्वे नहीं कराती है। अमूमन बात है, कभी-कभी हो जाता है, लेकिन हर दफ़ा ऐसा सर्वे हो ऐसा तो नहीं है। यहाँ पे क्या बोला गया है, जनमत संग्रह, जिसका प्रावधान है ही नहीं, ठीक है, समझ में आ रहा है। ये होता है आपका जो स्विट्जरलैंड है ना, ये जो बात हो रही है ये स्विट्जरलैंड है, स्विट्जरलैंड, वहाँ पे बहुसदस्यीय कार्यपालिका काम करती है। तो वहाँ पे एक कैंटो नाम का एक संगठन है, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा हो रहा है कैंटो, ठीक है, अगर याद रहना रखना होगा तो आप रख सकते हो। कैंटो नाम का संगठन है और वो ये वहाँ पे ही जन्म संग्रह वाली बातें आती हैं, ठीक है, इंडिया के सेंस में ये नहीं है। तो ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, एक दो तीन आंसर है, एक दो तीन में डी आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण भारतीय संविधान को संसार का सबसे बड़ा संविधान बनाने में योगदान नहीं देता है? इसको ये कर लीजिएगा, नहीं देता है नहीं देता है आएगा इसमें, ठीक है। विभिन्न प्रकार के, इसको गलत कर लीजिएगा, देता है आएगा ये। विभिन्न प्रकार के आपातकालों पर विस्तार से विचार किया गया है, है ना, किया गया है, विभिन्न प्रकार के आपातकालों पर विस्तार से विचार किया गया है, बिल्कुल किया गया है। यह संसद और राज्य विधानसभाओं के सदस्यों के अधिकार और विशेषाधिकारों का कानून बनाता है, ये भी सही है, ठीक है, ये भी सही है, क्योंकि जितने भी संसद सदस्य हैं और विधानमंडल के सदस्य हैं उनके विशेषाधिकार के बारे में इवन then किसी भी संविधान में इतना विस्तृत वर्णन नहीं है जितना कि इंडिया के संविधान में है, ठीक है। दूसरी बात है, आपातकाल के बारे में बहुत अच्छी से अच्छे से वर्णन है इसमें। यह सभी प्रकार की भारतीय नागरिकता के विषय में और उसके समाप्त होने के विषय में निर्देश देता है। अब देखिए आपको यहाँ पे लग रहा होगा भारतीय नागरिकता के बारे में बहुत अच्छे से डिटेल से बताया गया करके, लेकिन देखिए क्वेश्चन का जो मेन जो पूछने वाला है उसको आप देखिए, भारतीय संविधान को संसार का सबसे बड़ा, भारतीय संविधान किसको, भारतीय संविधान के बारे में बताया गया, क्योंकि नागरिकता एक, एक ऐसा सेंसिटिव मुद्दा है जिसके बारे में हर देश का संविधान क्या करता है, उसके बारे में विस्तृत वर्णन करता है। तो वो हर देश का मामला है, ना कि इंडिया का मामला, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा सा लॉजिक लगाना है कि ये सभी चीजें हर देश के संविधान में होती है। आ रही है बात समझ में? तो ये इंडिया के सेंस में उसमें थोड़ी ना है, तो इसलिए ये गलत हो जाएगा, है ना, याद रखिएगा। इसमें न सिर्फ मौलिक अधिकारों के विषय में विस्तार से बल्कि इन पर लगे निषेध के बारे में भी बताया गया है, बिल्कुल सही है। आर्टिकल नंबर 19(1 आपने देखा होगा, विचार एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, उसके जस्ट क्लास 2 में ए बी में आपका डाला गया है, उसमें निषेध किस प्रकार से लगाया जा सकता है। तो ये सभी चीजें सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, ठीक है। तो ये क्या हो गया इसका आंसर एक दो और चार, ऑप्शन कहाँ पे है, एक दो और चार, तो इसका हो जाएगा आंसर ए, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन आपको लग रहा होगा कि ये भी सही है, लेकिन ये पूरे वर्ड से आपको तुलना करके बताना है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान का संघीय स्वरूप किससे प्रभावित है? देखिए आपने पढ़ा होगा इंडिया में जो फेडरल यूनियन सिस्टम है वो कहाँ से लिया गया है, कनाडा से लिया गया है, आपने पढ़ा होगा। आपको ऑप्शन में देखकर आप बता रहे होंगे, यहाँ पर तो ऑप्शन नंबर तीन बस है ही नहीं, तो कनाडा आंसर होता, हमको तो यही पढ़ाया गया है, है ना। यहाँ पे जो बोला गया है संघीय स्वरूप, संघीय स्वरूप एक ये जो होता है संघीय स्वरूप, ये हिंदी एक वर्ड है, इसके दो मायने हैं। कौन कौन से मायने हैं? एक है आपका फेडरल, एक है आपका यूनियन। ये दो चीजें हैं। फेडरल कहाँ पे होता है? यूएसए में। यूनियन, यूनियन कहाँ पे होता है? कनाडा में, कनाडा में होता है। और इंडिया ने कहाँ से लिया है? बिल्कुल ये कनाडा से लिया है, तो आपका आंसर थ्री होना चाहिए। लेकिन आपको बता दूं, इंडिया क्या लिखता है? भारत एक राज्यों का संघ होगा, India is a union of state, ये बोला जाता है, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं है कि उसमें फेडरल चीजें है ही नहीं, फेडरल चीजें हैं ना। राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है, उपराष्ट्रपति का जो पद है, ये सभी कहाँ से लिया गया है? जब सोर्स वाला आएगा, भारतीय संविधान के सोर्स एक पार्ट पढ़ा होगा, उसमें आपने पढ़ा होगा कि ये सभी चीजें हमने फेडरल यूएसए से लिया है, तो यहाँ पे भी तो वो आएगा। अब आप ये नहीं बोलोगे ऑस्ट्रेलिया से हमने संविधान की जो प्रस्तावना की भाषा है उसको भी लिया है, है ना, समवर्ती सूची है उसको भी लिया है, आयरलैंड से डीपीएसपी को लिया है, लेकिन वो फेडरल सिस्टम का भाग थोड़ी ना है। फेडरल सिस्टम क्या होता है? अधिकार, केंद्र राज्य संबंध के बारे में बात करता है, फेडरल एंड यूनियन सिस्टम, इसलिए इसको नहीं लिया जाएगा आंसर। तो आंसर क्या हो जाएगा? राष्ट्रपति हो चाहे उपराष्ट्रपति हो, इसके बारे में भी तो बताया गया, संयुक्त राज्य अमेरिका से हमने लिया है इसको, ठीक है, तो ये भी आंसर होगा। अगर पूर्णतः, अगर क्वेश्चन में अगर रहता भारतीय संविधान का पूर्णतः संघीय स्वरूप किससे प्रभावित है, अगर यहाँ पे मैं लिख देता पूर्णतः स्वरूप तो वहां पे आ जाता सिर्फ कनाडा, समझ में आ रहा है। लेकिन वहां पे लिखा गया है संघीय स्वरूप, तो इसलिए इसका जो आंसर है वो एक और तीन दोनों होगा, और ऑप्शन नंबर हमारे किसमें है, डी में है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के संदर्भ में कौन से कथन सही है? अब देखिए जो 1773 का जो रेगुलेटिंग एक्ट आया वो किस लिए आया था? क्योंकि जब ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना होती है थर्टी वन दिसंबर सोलह सौ ईस्वी को। तो उस समय क्या था कि वहाँ से लेके जो प्लासी का युद्ध जो हुआ था, है ना, प्लासी बक्सर का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन, सत्रह सौ तिरसठ में जो युद्ध हुआ था, उस टाइम तक क्या हुआ था, जब इंडिया पे अंग्रेजों ने पूर्णतः कब्जा कर लिया, तब से लेकर 1773 तक इतना अंधाधुन उसने कमाई की, जो पार्टिकुलर रूप से अपन बोल सके, व्यक्तिगत रूप से उनके जो अधिकारी थे उनने भी इतना शोषण किया, इतना भ्रष्टाचार था और कंपनी अपना मनमाना टैक्स वगैरह लगा रही थी। इसी कारण से क्या किया कि उस कंपनी पे जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी उस पे रेगुलेशन, रेगुलेट करने के लिए जो एक्ट लाया गया उसी को बोलते हैं भैया रेगुलेटिंग एक्ट। तो इसकी जरूरत क्यों पड़ी, ये समझ में आया? आ रही है बात समझ में? ये 1650 में क्यों नहीं लाया गया, 1700 में क्यों नहीं लाया गया, क्यों क्यों नहीं लाया गया? क्योंकि उस समय इन्होंने इंडिया पे पूरी पूरी तरह से कब्जा नहीं किया था, क्योंकि उन्होंने ना तो प्लासी का युद्ध जीता, नहीं बक्सर का, मतलब ना बंगाल को कब्जा कर कर पाए, ना सेंट्रल इंडिया को। बाद में इन्होंने कब्जा किया तो इन्होंने अंधाधुन यहाँ पे शोषण किया, मनमाना टैक्स उगाही करने लगे, है ना। तो इससे क्या हुआ कि जो ब्रिटिश जो एम्पायर था उसको इससे कोई फायदा नहीं हो रहा था। फायदा तो किसको हो रहा था? कंपनी को। इसलिए फायदा अपने अंदर खींचने के लिए उसने किसका आ, सहारा लिया? ब्रिटिश राजशाही ने रेगुलेटिंग एक्ट का। इसलिए पूछा जाता है कि ब्रिटिशों ने सबसे पहले जो इंडिया पे नियंत्रण करने के लिए जो एक्ट लाया उसका नाम क्या था और वो कब लाया गया? तो वो था 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट। नाम सही समझ में आ रहा है, ये रेगुलेटिंग एक्ट है। ओके, देखिए इसके संबंध में क्या कथन सही है बोला है ना। रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा बंगाल में एक उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई है ना, उच्चतम ना कि उच्च। देखिए ये सुप्रीम कोर्ट के जैसे बोल रहे हैं ना, सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई, बिल्कुल सही है। ये हुआ था आपके सत्रह सौ चौरासी में, सत्रह सौ चौरासी में, याद रखिएगा ये हुआ था, एक साल बाद हुआ था। इसमें मुख्य न्यायाधीश समेत कुल न्यायाधीशों की संख्या पांच थी। देखिए मैंने अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपके लिए लाया है जो आपको कंफ्यूज कर सकते हैं। देखिए ये पांच नहीं थी भाई, ये दोनों मिलाकर था, ये तीन था, ठीक है, तीन था, ये इसको याद रख लीजिएगा। इस न्यायालय में प्रथम मुख्य न्यायाधीश के रूप में फिलिप्स फ्रांसिस को नियुक्त किया गया। अब देखिए यहाँ पे भी नाम आ रहा है, तो ये फिलिप्स फ्रांसिस नहीं था, कौन था? एलिजा इम्पे था, एलिजा इम्पे ये था, इसको याद रखना है। इस न्यायालय में प्राथमिक तथा आ, अपील के अधिकारी की अनुमति थी, बिल्कुल था, है ना। तो ये मतलब अपील का अधिकार, अगर कोई उससे नीचे का जो कोर्ट है वो अगर फैसला सुनाती है तो उसको आ, अपील करने के लिए, उससे संबंधित पुनर्विलोकन करने के लिए या फिर पुनर्विचार करने के लिए उसमें अपील का प्रावधान था। तो देखिए ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा हमारा, एक और चार, एक और चार कहीं पे है, बिल्कुल सी नंबर ऑप्शन पे है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
निम्नलिखित कथनों में से भारत सरकार अधिनियम अठारह में क्या शामिल है? ठीक है, कंपनी शासन की जगह सम्राट शासन लाया जाना, ठीक है, ये बिल्कुल सही है, क्योंकि क्या हुआ था अठारह की जो क्रांति हुई थी उसके बाद क्या किया गया, एक एक्ट लाया गया, इलाहाबाद घोषणा पत्र लाया गया एक नवंबर अठारह को। उसके तहत क्या किया गया, कंपनी का जो शासन था उसको खींच के ब्रिटिशों ने अपने अंदर में ला लिया, ठीक है। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स से ऊपर बोर्ड ऑफ कंट्रोल की स्थापना किया गया। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स से ऊपर बोर्ड ऑफ कंट्रोल, क्या बोला है इसमें, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स से ऊपर बोर्ड ऑफ कंट्रोल की स्थापना की गई थी। नहीं, इसमें नहीं था। जो सीओडी और बीओसी था वो किसमें था, जो आपके रेगुलेटिंग एक्ट था सत्रह सौ तिहत्तर, उसके बाद जो आया आपका पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी, सत्रह सौ चौरासी, ये यहाँ पे ये जो प्रावधान था इसमें था, क्योंकि जब इसमें रेगुलेट किया गया शुरू शुरू में तो बीओडी सीओडी इन सभी के बारे में यहाँ पे बोल दिया गया था, तो यहाँ पे इसका कोई ये नहीं है। खुली प्रतियोगिता प्रणाली का सुनिश्चितीकरण किया गया, खुली प्रतियोगिता प्रणाली का बिल्कुल सही है ये भी, है ना। देखिए अठारह सौ चौवन का जो एक्ट आया, तिरपन का जो चार्टर्ड एक्ट आया था उसमें खुली प्रतियोगिता की बात की गई थी, लेकिन उसको इन्फोर्स नहीं किया गया था, है ना। जो इन्फोर्स हुआ वो हुआ था आपके भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अंठावन के द्वारा। इस चीज को आपको याद रख लीजिएगा, है ना। पहले क्या होता था, ब्रिटिश जो अधिकारी थे उन पे नियुक्ति होती थी सिर्फ डायरेक्ट, अगर सम्राट को अगर किसी को पसंद आ गया, गवर्नर को पसंद आ गया तो वो सीधा उसको अपॉइंट कर देता था। बाद में क्या हुआ कि भारतीयों को भी इसमें प्रशासन में मांग किया गया कि इसमें लानी चाहिए करके, तब इसका प्रावधान किया गया खुली प्रतियोगिता का, तो ये सही है। उसके बाद क्या है, गवर्नर जनरल के विधायी और कार्यकारी कार्यों का पृथक्करण किया गया। गवर्नर जनरल के विधायी और कार्यकारी कार्यों का पृथक्करण किया गया, नहीं इसमें नहीं था, है ना। ये जो हुआ था आपके जो 1833 का जो आपका चार्टर्ड एक्ट आया था उसमें कहीं ना कहीं इस चीज़ों को पृथक कर दिया गया था, यहाँ पे ये नहीं था। भारत के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के नए पद का सृजन किया गया, ये बिल्कुल सही है ना। और ये सेक्रेटरी आप इसको भारत सचिव ना, भारत सचिव बोलते हैं इसको, भारत सचिव बोला जाता है इसको, ठीक है। और ये कौन होता था, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, ब्रिटेन का जो सरकार बैठा था उस समय जो कैबिनेट मंत्री होता था उसी को ये पद दिया जाता था, ठीक है। और इसके समस्त जो व्यय होते थे वो इंडिया के थ्रू, इंडिया के जो राजस्व है उनसे लिए जाते थे। और दूसरी बात, ये बैठते कहाँ थे, इंडिया में बैठते थे क्या? बिल्कुल नहीं, ये बैठते थे सीधा ब्रिटेन में, है ना। ब्रिटेन से ही शासन ये करता था। अगर कोई गवर्नर कोई निर्णय लेता है तो उसको अनुमोदन देने का जो काम रहता था वो रहता था यहाँ पे भारत सचिव का रहता था, ठीक है। ये चीज़ें आपको याद रखनी है।
ओके, भारत के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के पद का सृजन किया गया, भारत सचिव हो गया। इसके बारे में आपको याद रखनी है। तो कौन कौन सा ऑप्शन सही हो गया? ये हो गया, खुली प्रतियोगिता प्रणाली ये भी सही हो गया। तो एक तीन पाँच कहीं पे है क्या? ऑप्शन नंबर डी सही है। चलो आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 1935 के भारत सरकार अधिनियम की कुछ विशेषताएं थी, है ना। अब ये 1935 का भारत शासन अधिनियम कब आया था, क्यों लाया गया था? आपने राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस का नाम सुना है? हिंदी में उसका नाम है गोलमेज सम्मेलन, जो तीन हुआ था ना, उसी को जितने विचार विमर्श किया गया उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए 1935 में भारत शासन एक्ट लाया गया। और इसी में सबसे पहले भारत राज्यों का एक संघ होगा वर्ड यूज हुआ था इसी में, ठीक है। इसके बारे में बात किया जा रहा है। 1935 भारत सरकार अधिनियम की कुछ विशेषताएं थी, गवर्नरी प्रांतों में द्वैत शासन की आ, समाप्ति। तो राज्यों में बात कर रहा है ना, राज्यों में द्वैत शासन की समाप्ति बिल्कुल सही है। 1919 के जो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड जो सुधार था, 1919 का जो एक्ट था, उसमें द्वैत शासन लाया गया था। कहाँ पे? स्टेट में लाया गया था, उसी को खत्म किया गया 1935 में। आ रही है बात समझ में? तो ये बिल्कुल सही है। गवर्नरों को विधायी प्रक्रिया क्रियाओं में निषेधाधिकार की शक्ति तथा स्वयं द्वारा विधि बनाना, गवर्नरी को विधायी क्रियाओं में निषेधाधिकार, वीटो की बात किया जा रहा है यहाँ पे, ये वीटो की बात किया जा रहा है, शक्ति और स्वयं द्वारा विधि बनाना, इसका ये दिया गया था। बिल्कुल यहाँ पे वीटो पावर दिया गया था, किसको? गवर्नर को दिया था, दिया गया था, ठीक है। इसको याद रखिएगा। ये बोल रहा है गवर्नरी मतलब स्टेट के सेंस में बोल रहा है ना, इस चीज को आपको याद रखना है, ना कि ये सेंट्रल, ठीक है। सेंट्रल को तो वीटो पावर दे दिया गया था, अठारह सौ इकसठ में दे दिया गया था वीटो पावर, है ना। तो ये यहाँ पे दिया गया, इसको सबसे पहले यहाँ पे सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व के नियम की समाप्ति, बिल्कुल नहीं। जब राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होता है तो क्या सबसे पहले वो एक व्यक्ति है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब, वो जाते हैं तीनों सम्मेलन में भाग लेने, तो वहाँ पे दलितों को भी इसमें शामिल किया जाए ऐसे करके कहा जाता है। तो उसी के आधार पर देखना, सिख है, दलित है, इन सभी को जोड़ा जाता है। तो यहाँ पे समाप्ति के बोल रहा है, यहाँ तो और बढ़ावा दे दिया गया था, तो ये तो हो ही नहीं सकता, ठीक है। ये समझ में आ गया। तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? बी सही हो जाएगा, एक और दो सही है, ठीक है। ये तो आपके सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की शुरुआत जो हुआ था 1909 से हुआ था ना, मार्ले मिंटो सुधार से। उसके बाद 1919 में और इसको बढ़ा दिया, उसके बाद इसको उन्नीस सौ तैंतीस, उन्नीस सौ पैंतीस में और बढ़ा दिया। तो कहीं ना कहीं यहाँ सांप्रदायिकता का जन्म देने वाला यह पूरा एक्ट बोला जाता है इनको, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। संविधान सभा की स्थापना कैबिनेट मिशन योजना के तहत की गई। संविधान सभा की स्थापना कैबिनेट मिशन योजना के तहत की गई, बिल्कुल सही है, जिसमें पैथिक लॉरेंस वगैरह लोग आते हैं, उसमें आता है ये कैबिनेट मिशन योजना कब आता है? 1946 में आता है, ठीक है। उसी कारण से जब आता है फिर 9 दिसंबर को पहली बार मीटिंग होगा, आपको पता है 9 दिसंबर 1946 को प्रथम मीटिंग होती है संविधान सभा का, तो ये बिल्कुल सही है। प्रारंभ में संविधान के कुल सदस्यों की संख्या तीन सौ उनहत्तर थी। अब देखिए ये ट्रिकी क्वेश्चन है, आपको याद रख लेना है। ये नहीं था तीन सौ उनहत्तर नहीं था, ये तीन सौ नवासी था। तीन सौ नवासी को फिर से डिवाइड कर दो तीन भागों में, तो इसमें था आपका दो सौ बयानवे क्या हो गया आपका राज्यों से दिया गया, प्रांतों से दिया गया, तिरानवे आपके देसी रियासतों से दिया गया, देसी रियासत से दिए गए, ठीक है। चार क्या है, चीफ कमिश्नरी से दिया गया, चीफ कमिश्नरी से जोड़ दो इनको, सभी आ गया तीन सौ नवासी, ठीक है। तो ये कथन गलत हो गया। संविधान सभा की प्रथम बैठक 9 जनवरी 1946 को हुआ था, ये बिल्कुल नहीं, 9 जनवरी को नहीं हुआ था, ये 9 दिसंबर 1946 को हुआ था, जिसमें सबसे पहले उद्देश्य प्रस्ताव लाया गया था किसके द्वारा, First prime minister of India Jawaharlal Nehru के द्वारा, ठीक है। तो ये हो गया, ये सही है। संविधान सभा के प्रथम अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा चुने गए, बिल्कुल सही है। प्रथम अस्थायी ना, स्थायी कौन था, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, तो ये सही है। तो कौन कौन सा सही है, ये तो गलत हो गया, ये भी गलत हो गया, एक और चार नंबर कहीं पे है ऑप्शन में, बिल्कुल सही, ये सही हो गया, ठीक है। तो आपको एलिमिनेट करना चा-, आना चाहिए सभी चीज़ों को, एलिमिनेट भी करोगे तभी से आपका ऑप्शन बन जाता है। चलिए, भारत में संवैधानिक विकास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए, संवैधानिक विकास बोल रहा है ना, सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट से लेकर आपका जो उन्नीस सौ सैंतालीस का जो एक्ट था उतने तक का आपको लेना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें भारत सरकार अधिनियम 1909 में केंद्रीय विधान परिषदों के आधिकारिक बहुमत के प्रावधान को समाप्त कर दिया गया। बिल्कुल नहीं, कैसे आधिकारिक बहुमत बोल रहा है, कैसे कि जो केंद्रीय विधान परिषद है जो सेंट्रल में बैठता था उसके ऊपर बैठता था गवर्नर, गवर्नर के नीचे ये लोग काम करते थे, उसकी बात हो रही है। तो 1909 में नहीं दिया गया था इसको, ये दिया गया था आपके 1935 में ही दिया गया था, ये तो गलत हो गया फिर। हाँ, लेकिन इसमें एक बात गई, गई, गई थी, इसमें निर्वाचित सदस्यों के कोटे को बढ़ा दिया गया था, है ना, निर्वाचित जो सदस्य है उनके कोटे को बढ़ा दिया गया था, लेकिन बहुमत को कभी भी प्रावधान को खत्म नहीं किया गया, ठीक है। क्योंकि इस समय देखो ना 1909 में क्या चल रहा है आपका, छह में स्वदेशी आंदोलन चल रहा है 1906 में, और धीरे धीरे इतने जल्दी थोड़ी ना होगा, करो या मरो का नारा बाद में लगेगा आगे चल के, फिर आपका सविनय अवज्ञा आंदोलन चलेगा, उसके बाद सब मिलता है, इतना जल्दी आसानी से ब्रिटिश थोड़ी ना देंगे। चलिए, भारत सरकार अधिनियम 1919 में प्रांतों के केंद्रीय है, ये केंद्रीय, केंद्रीय नियंत्रण को कम कर दिया गया, और भारत सरकार अधिनियम 1919 में प्रांतों में केंद्रीय नियंत्रण को कम कर दिया गया, बिल्कुल सही है ना, क्योंकि इसमें क्या किया गया था, प्रांतों को जो आपका आरक्षित और हस्तांतरित विषय, ये दो विषय बांट दिया गया था, आरक्षित और हस्तांतरित विषय बांट दिया गया था, तो कहीं ना कहीं उनको रिलैक्सेशन दिया गया था। आरक्षित विषयों में सिर्फ जो कानून बनाने का जो अधिकार था वो सिर्फ था किसको था, जो अधिकार था वो किसको था? 1919 के प्रांतों में केंद्रीय नियंत्रण को कम कर दिया गया। तो देखिए कानून बनाने का जो अधिकार था वो किसको था? इसमें जो हस्ता हस्तांतरित और आरक्षित जो विषय थे, हस्तांतरणी में किसको था? आपके जो गवर्नर लोग बैठेंगे उसको था, और आरक्षित में गवर ठीक है, आरक्षित में गवर्नर को था, हस्तांतरणी में जो आपके राज्य विधानसभा में जो लोग थे उनको था, ठीक है। आरक्षित में क्या आ जाता था? जितने भी सेना वेना का चीज़ है इन पे बारे में है, टैक्स सिस्टम है इनके बारे में, जो चीज़ें से ज़्यादा रेवेन्यू ब्रिटिशों को मिलती थी उसके बारे में था। तो बिल्कुल ये कथन सही है, तो ऑप्शन नंबर दो सही हो जाएगा ये। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत की संविधान के आलेखन सदस्य के रूप में अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर के बारे में ऐसा क्वेश्चन नहीं आएगा, ये गलती से प्रिंट हो गया है। चलिए, संविधान सभा द्वारा अंगीकृत ऐतिहासिक उद्देश्यों के कथन के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा से सही है? उद्देश्यों के कथन ने अपने सभी उत्तरवर्ती चरणों से संविधान के रूप निर्माण में अनुप्राणित किया, सही है पूछा है ना। उद्देश्यों के बारे में बोला गया है, तो उद्देश्य क्या है इसमें? ये प्रस्तावना के बारे में बात किया जा रहा है। उद्देश्यों के कथन ने अपने सभी उत्तरवर्ती मतलब पश्चातवर्ती चरणों से संविधान के रूप निर्माण को अनुप्रमाणित किया। जब उद्देश्य प्रस्ताव नेहरू जी ने पेश किया, कब किया? 9 दिसंबर 1946 को। बाद में वही एक रूपरेखा बनी, इसलिए उसको क्या बोलते हैं? संविधान का दर्शन बोलते हैं, संविधान का आईना बोलते हैं, संविधान का मिरर बोलते हैं, ठीक है। उसी के आधार पर आगे चल के संविधान का निर्माण होगा। तो ये बिल्कुल सही कथन है। यह केवल एक प्रस्ताव भर ही नहीं था, बल्कि एक घोषणा, एक दृढ़ संकल्प और प्रतिज्ञा थी। बिल्कुल ये भी सही है, ठीक है। इसने हमारे संविधान का अंतर्निहित दर्शन प्रदान किया, संविधान का अंतर्निहित दर्शन प्रदान किया, अभी बता दिया मैंने। तो इसका ऑप्शन जो होगा वो एक दो तीन सभी सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत भारत की संविधान सभा के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा से कथन सही है? प्रांतीय विधान सभा के सदस्यों द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से जन अप्रत्यक्ष रूप से सभा का चयन किया गया। प्रांतीय विधानसभा के सदस्यों द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से हाँ चयन किया गया। बिल्कुल वहां पे डायरेक्ट इन्वॉल्व नहीं थे ना, जनता ने डायरेक्ट वहां पे इन्वॉल्व हुआ क्या था, था क्या संविधान सभा में? था नहीं था? देखिए ये इसके बारे में बात किया जा रहा है, अच्छे से पढ़ना है आपको संविधान सभा के बारे में। प्रांतीय विधानसभा के सदस्यों द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से सभा का चयन किया गया। तो वन मिलियन वन पीपल है ना, रिप्रेजेंटेटिव बोलते हैं। दस लाख, दस लाख की जनसंख्या में एक सदस्य, एक सदस्य के बारे में बात किया गया था, ठीक है। तो ये सही बात बोल रहा है, अप्रत्यक्ष रूप से किया गया था, बिल्कुल सही बात है। सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के आधार पर चुनाव गए थे, नहीं, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार क्या होगा? अभी जैसे 18 साल है, आर्टिकल नंबर 326 उसमें बोला गया है, तो ये तो नहीं होगा ना सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के बारे में, ठीक है। तो वहां पे कोई आ, वोट वोटिंग वोटिंग सिस्टम था क्या? नहीं, बिल्कुल नहीं था, तो ये गलत हो गया। चुनाव की स्कीम का निर्धारण कैबिनेट डेलीगेशन द्वारा किया गया।
चुनाव की स्कीम का निर्धारण कैबिनेट डेलीगेशन द्वारा किया गया ये बिल्कुल सही है। कैबिनेट जो प्लान आया था 1946 में, है ना, पैथिक लॉरेंस वगैरह के साथ में आया था, इसमें किया गया था, ठीक है। सीटों का वर्गीकरण माउंटबेटन योजना के आधार पर किया गया। देखिए माउंटबेटन योजना आई है भाई आपके तीन जून उन्नीस सौ सड़तालीस, ठीक है, तीन जून उन्नीस सौ, नहीं, तीन जून प्लान बोलते हैं इसको। तो ये तो होगा ही नहीं, ये माउंटबेटन योजना कब आया था? भारत का विभाजन करने के लिए आया था, है ना, दो डोमिनियन स्टेट में बांटने के लिए लाया गया था, एक पाकिस्तान डोमिनियन, एक है इंडियन डोमिनियन। तीन जून प्लान बोलते हैं, तो ये तो सीटों को वर्गीकरण से संबंधित है ही नहीं, ये तो भारत को बंटवारे से संबंधित है। तो ये ऑप्शन डिलीट हो गया और ये ऑप्शन डिलीट हो गया, तो एक और चार सही है। एक और चार हमारा कहाँ है? एक और चार नहीं, एक और तीन, ठीक है, चार डिलीट है और दो तीन है, ठीक है, सही है। ये हो गया आपका डी, एक और तीन। चलिए, निम्नलिखित में से संविधान सभा के बारे में गलत कथन कौन सा से है? गलत कथन चुनना है। इसने सबसे बड़ी संख्या, संविधान सभा है ना, सब इसने सबसे बड़ी संख्या में समितियों की मदद से काम किया, उनमें प्रारूप समिति सबसे महत्वपूर्ण थी। अब इसके बारे में बता देता हूँ, जो संविधान जो निर्माण हुआ उसमें बहुत सारे समितियां थी, उन समितियों में कितनी समितियां थी, बड़ी समिति कितनी थी? बड़ी समिति थी भाई, मुख्य समिति बोलते हैं तेरह, और छोटी समिति थी वो थी आठ, ठीक है। तो ये बिल्कुल सही है। उनमें से एक प्रारूप समिति भी थी, प्रारूप समिति जो अगस्त में गठित हुआ था, इसके अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। सात सदस्यीय समिति था, ये सही है। अल्पसंख्यक समुदाय जैसे ईसाई, एंग्लो इंडियन और पारसियों को भी सभी में पर्याप्त प्रतिनिधित्व दिया गया, बिल्कुल दिया गया था, है ना। पारसी भी थे, ईसाई भी थे, सब थे, तभी तो एंग्लो इंडियन का कॉन्सेप्ट लाया गया कॉन्स्टिट्यूशन में, उसको बाद में दस दस साल के लिए बढ़ाया गया, अभी एक सौ चारवें संविधान संशोधन में उसको समाप्त किया गया है, तो बिल्कुल सही है ये भी। इसका निर्वाचन सार्वभौम वयस्क मताधिकार के आधार पर किया गया था, ये तो गलत है, अभी बता कर आया पिछले क्वेश्चन का है, है ना। वहाँ पे कोई अठारह वर्ष इक्कीस वर्ष ऐसी वाली कोई ये नहीं थी, क्राइटेरिया नहीं थी, ना ही वहाँ पे चुनाव करके भेजा गया था, अप्रत्यक्ष रूप से भेजा गया था, वन मिलियन वन पीपल ऐसे करके बोला गया था, तो ये तो गलत है। इसकी चुनाव प्रक्रिया 1935 के अधिनियम के छठवीं अनुसूची पर आधारित थी, कर, संपत्ति और शैक्षणिक योग्यता के मताधिकार सीमित था, ये बिल्कुल सही है ना। कर था, संपत्ति था और शैक्षणिक योग्यताओं के कारण मताधिकार सीमित था, बिल्कुल। शुरू शुरू में सबको मताधिकार का नहीं दिया गया था, बाद में उस मताधिकार को धीरे धीरे खोलते गए। आज तो कोई भी आज अशिक्षित व्यक्ति मताधिकार का प्रयोग कर सकते थे, कर सकता है, लेकिन उस समय क्या था, कर था, संपत्ति था, जिस जो धनवान लोग होते थे, पढ़े लिखे लोग होते थे, उनको ही वोट देने का अधिकार था। और बिल्कुल भी बात सही है, उस टाइम पे क्या है कि जनता उतनी जागरूक नहीं थी कि किसको वोट देना है, है ना। तो उस समय ये बातें सही हैं, तो इसमें गलत कथन क्या है, तो ये कथन है, ये ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी भारत सरकार अधिनियम 1919 की मुख्य विशेषताएं थी? 1919 है ना, 1919 जिसको क्या बोलते हैं, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार बोलते हैं, एमसीआर बोलते हैं ना इसको।
मार्ले मिंटो सुधार अलग है, ये मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार है। देखिए, मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल का प्रारंभ किया गया, बिल्कुल नहीं किया गया। किसमें किया गया? 1909 में। 1909 में इसी में क्या किया गया था? मॉन्टेग्यू मार्ले मिंटो सुधार एम एम आर, ठीक है, इसमें लाया गया था। इसको यहीं से भारत में सांप्रदायिकता का जन्म हुआ बोलते हैं। कहा जाता है कि इंडिया में राष्ट्रवाद है ना और संप्रदायवाद दोनों जुड़वा संतानें हैं, दोनों का विकास एक साथ ही हुआ, ठीक है। केंद्रीय केंद्र द्वारा प्रांतों को विधायी विधानमंडलों का विस्तार तथा केंद्र द्वारा प्रांतों को विधायी विधानमंडलों द्वारा क्या बोल रहा है, मुख्य विशेषता थी, ठीक है, हाँ, केंद्र द्वारा प्रांतों को विधायी विधानमंडलों का विस्तार तथा पुनर्गठन, बिल्कुल सही है। इसमें सीटों को बढ़ाया गया था, है ना, जो मैंने बताया इसमें बहुमत तो नहीं दिया गया था केंद्र में और राज्य में भी बहुमत नहीं दिया गया था, लेकिन वहाँ पे जो मनोनीत सदस्य हैं उनकी संख्या को कम कर दिया गया था और जो निर्वाचित सदस्य है उनकी संख्या को थोड़ा सा बढ़ा दिया गया था। तो यहाँ पे पुनर्गठन हुआ था, बिल्कुल सही है। केंद्रीय और प्रांतीय विधानमंडलों का विस्तार तथा पुनर्गठन इसमें भी था, इसमें भी बहुमत नहीं था, है ना, लेकिन निर्वाचित सदस्य की संख्या को कुछ हद तक बढ़ा दिया गया था। तो केंद्र और राज्य दोनों में इसमें पुनर्गठन किया गया था। तो ऑप्शन नंबर आपका ए तो गलत हो गया, तो आएगा दो और तीन, ये हो गया आपका सही आंसर। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत की संविधान सभा 1946 के प्रांतीय निर्वाचनों के आधार पर चुनी गई थी। भारत की संविधान सभा 1946 के प्रांतीय निर्वाचनों के आधार पर चुनी गई थी। संविधान सभा से मुस्लिम लीग के, देखिए जब शुरू में क्या था, इसको थोड़ा पढ़ने से पहले बता देता हूँ, तीन सौ नवासी सदस्य थे संविधान सभा में, उसमें मुस्लिम लीग भी शामिल थी, उसको इंक्लूड करके तीन सौ नवासी था। लेकिन बाद में मुस्लिम लीग ने क्या किया, अपना पृथक संविधान सभा की मांग की, हमको पृथक एक देश चाहिए, हमारा पृथक संविधान सभा होगा, हम खुद अपना संविधान का निर्माण करेंगे, हम भारतीयों के साथ संविधान निर्माण नहीं करने वाले। तो वहाँ पे मुस्लिम लीग वहाँ से बाइकआउट कर दी, ठीक है। बाइकआउट करने के बाद जो प्रभाव पड़ा उसके बारे में बता रहा है ये कि निकल जाने, मुस्लिम लीग के निकल जाने के बाद यह पाया गया कि सभा के अधिकतर सदस्य कांग्रेस के भी सदस्य थे जो निकले थे उसको बोल रहे हैं। उस परिस्थिति में संविधान सभा को किस प्रकार एक अपेक्षाकृत अधिक बड़ा सामाजिक आधार दिया गया। जब मुस्लिम लीग नहीं निकल गई है ना, निकल गई, तो अब क्या हुआ कि हिंदुस्तान मुस्लिमों का देश नहीं है, ये वाली भावना ना आए, या हिंदुस्तान सिर्फ हिंदुओं का देश नहीं है, ये वाली भावना ना आए करके उसमें क्या प्रावधान किए गए, ये बोलना चाह रहा है क्वेश्चन। तो देखिए क्या बोला, विभिन्न अल्पसंख्यक समूहों से स्वतंत्र सदस्यों को मनोनीत करने के द्वारा, अल्पसंख्यक समूहों से स्वतंत्र सदस्यों को नहीं, बिल्कुल नहीं, नेगेटिव पॉइंट है। विभिन्न जाति तथा धार्मिक समूहों से स्वतंत्र सदस्य मनोनीत करने के द्वारा, इसमें कुछ कुछ अंश है सही, लेकिन देखते हैं इसमें और क्या है। भिन्न जाति, धार्मिक समूहों तथा महिलाओं के स्वतंत्र सदस्यों को मनोनीत करने के द्वारा और देशी राज्यों के प्रतिनिधियों को शामिल करने और जनता को लिखित निवेदन मांगने के द्वारा भी।
अब देखिए, भिन्न जाति था, है ना, उस समय कास्ट सिस्टम बहुत चरम में था, अंबेडकर जी इसी के खिलाफ थे ना, तो उसमें इंक्लूड किया गया था, ये सही बात है। धार्मिक समूहों, बिल्कुल यहाँ पे हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब थे, इसको तीन भागों में बांटा गया था, आपको बता दूँ अगर आपको याद रखना हो तो तीन भागों में था। कैसे? एक था साधारण वर्ग था, साधारण वर्ग, एक था मुस्लिम, मुस्लिम और एक था आपका सिख। ठीक है, संविधान सभा कितने वर्गों में डिवाइड थी? तो तीन वर्गों में डिवाइड थी। तो ये धार्मिक समूह वाला बात सही आ रही है। महिलाओं के स्वतंत्र सदस्य को मनोनीत करने, महिला कितने सदस्य थे, है ना, महिला सदस्य थे इसमें पंद्रह सदस्य थे। कितने थे? पंद्रह सदस्य थे संविधान सभा में, याद रखिएगा ये सब चीजें। और देशी राज्यों से प्रतिनिधियों को शामिल करने और आम जनता के लिए लिखित आवेदन मांगने पर भी इसको देशी राज्यों से जो था, आपने छत्तीसगढ़ में भी पढ़ा होगा, छह जने गए थे देशी रियासतों से, तो ये भी सही है। और जनता से लिखित निवेदन, जनता के लिखित निवेदन पर भी कई लोगों को उसमें किया गया था, ना कि वोटिंग। देखिए समझिए, लिखित निवेदन बोल रहे हैं ना कि वोटिंग, तो ये ऑप्शन आपका सही है। ठीक है, बाकी जो है ये ब्रॉड कॉन्सेप्ट में नहीं है, ये ये वाला लेवल है वो ब्रॉड कॉन्सेप्ट में है। बहुत ट्रिकी क्वेश्चन था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। सूची एक को सूची के साथ मिलाइए, दो, दो के साथ मिलाइए और सूचियों के नीचे दिए कूट का प्रयोग किए। द इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ बयानवे, दूसरा है द इंडियन काउंसिल एक्ट 1909, द भारत सरकार अधिनियम 1919, भारत सरकार अधिनियम 1935। अब देखिए दूसरी तरफ क्या है, प्रांतीय स्वायत्तता की शुरुआत, निर्वाचन को सिद्धांत की शुरुआत, प्रांतों में द्वैत शासन की शुरुआत, मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन की क्षेत्र की शुरुआत। देखिए मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्र की शुरुआत जो हुआ था वो 1900 आपके नौ में हुआ था, जिसको मार्ले मिंटो सुधार बोलते हैं हम, तो ये हो गया। उसके बाद और क्या है आपके भारत सरकार, ये है प्रांतों में द्वैत शासन की शुरुआत हुआ, ये 1919 में हुआ था, इसमें ये हो गया। भारत सरकार अधिनियम 1935 में क्या की शुरुआत हुआ था, प्रांतीय स्वायत्तता की शुरुआत हुआ, ये सही है क्योंकि इसी समय चुनाव होगा ना। कब चुनाव होगा? जब आपका उन्नीस सौ सैंतीस में प्रथम बार चुनाव होगा और द्वितीय बार कब होगा, 1946 में होगा। तो यहाँ पे प्रांतीय स्वायत्तता देगी, दे दी गई है। उसके बाद निर्वाचन को सिद्धांत की शुरुआत, यहाँ पे चुनाव की शुरुआत किया गया यहाँ पे, और चुनाव का अधिकार दिया गया, मैंने अभी बताया, जो थोड़ा धनी वर्ग थे, पढ़े लिखे थे, है ना, बुद्धिजीवी वर्ग थे, उनको दिया गया था। तो ये आपका ये सभी ऑप्शन सही है। ठीक है, तो इसको आप मिला लीजिएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। 1919 के भारत सरकार अधिनियम ने केंद्र में द्विसदनीय विधानमंडल की स्थापित किया, केंद्र में द्विसदनीय विधानमंडल की स्थापित किया, बिल्कुल सही है। इसमें सबसे पहली बार राज्यसभा और एक है आपका लोकसभा। लोकसभा की अवधारणा यहाँ पे आई, ठीक है? यही पे आया, आपको क्वेश्चन पूछ सकता है कि भारत में जो संसद की जो वर्तमान स्वरूप दिखाई देती है, वो किस एक्ट में पहली बार दिखाई दिया? तो होगा आपके 20 ये केंद्र में द्विसदनीय विधानमंडल 1919 के आपके एक्ट से, ठीक है? इस चीज को याद रखिएगा, पूछ चुका है ये। प्रांतीय कार्यकारिणी में द्विशासन आरंभ किया। प्रांतीय कार्यकारिणी में द्विशासन, द्विशासन मतलब द्वैत शासन की स्थापना हुई। आरक्षित और हस्तांतरणीय विषय इसी में आया, बिल्कुल ये भी सही है। भारत में संघीय शासन प्रणाली को आरंभ किया। देखिए संघीय शासन प्रणाली क्या होता है, जिसमें केंद्र और राज्य दोनों मिलकर साथ साथ काम करें। तो इसकी शुरुआत यहाँ पे नहीं हुई थी, ये हुआ था 1935 के एक्ट में हुआ था, जिसमें बोला था भारत एक राज्यों का संघ हुआ होगा, लेकिन ये कभी भी अस्तित्व में नहीं आया, ये भारत के संविधान के बढ़ने के बाद अस्तित्व में आया। तो ये क्वेश्चन आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। ये संघीय शासन प्रणाली की शुरुआत 1935 के एक्ट में की गई थी। तो आपका ऑप्शन नंबर एक और दो कहाँ पे है, हम्म, ये हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ये सभी चीजें हुई, इतने सारे क्वेश्चन हैं, आपके कितने क्वेश्चन सही हुए या आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। हमारी जो MCQ series है वो डेली आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि जो CGPSC है उसमें 11 से 12 क्वेश्चन आपके पॉलिटी से संबंधित होते हैं, जो इसी प्रकार से आते हैं, ठीक है। आज के लिए इतना ही, कल और मिलते हैं। Thank you.